हम्म हाँ जी मेरे प्यारे भाइयों बहनों, कैसे हो आप सभी लोग? सब बढ़िया। बात करते हैं आज के मार्केट की, क्या कुछ चल रहा है मार्केट में। अब जनाब देखो मार्केट की बात करें ना तो ओवरऑल मार्केट तो ऐसा लग रहा है जैसे पतझड़ का मौसम आ गया है, एकदम सोना सोना माहौल मार्केट में देखने को मिल रहा है। सिर्फ दो चार पांच कॉइन्स में थोड़ी बहुत रिकवरी और कुछ कुछ कॉइन्स में आपको तीन चार पांच परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। बाकी आप जितने भी मेजर अल्ट कॉइन्स देखोगे या फिर लो मार्केट कैप वाले कॉइन्स देखोगे उनमें आपको कोई ज्यादा बड़ा मोमेंटम देखने को मिल ही नहीं रहा है। स्पेशली बीटीसी की बात करें तो देखो बीटीसी में तो लग रहा है कि एक महीना होने जा रहा है और साइडवेज मोमेंटम अभी भी बरकरार है, सिवाय सिर्फ 29 अगस्त को जो एक सडन पंप एंड डंप आया था उसकी अगर छोड़ दे तो बिल्कुल साइडवेज मोमेंटम अभी भी देखने को मिल रहा है। गनीमत यह है कि 25,000 का लेवल अभी तक टूटा नहीं है, 25,000 के ऊपर ही बीटीसी अभी स्ट्रगल कर रहा है। और पिछले वीडियोस में जो हमने बात करी थी कि भैया देखो 25,000 21,000 का लेवल मुझे नहीं लगता कि लॉन्ग टर्म की बाइंग के लिए इससे अच्छे अभी आपको कोई लेवल्स दिख रहे हैं। तो अगर आपको 25,000 का लेवल देखने को मिल रहा है और उसके बाद में अगर कोई बैड न्यूज आती है 21,000 का लेवल वहां पर मिल जाता है, तो ये एक अच्छी बाइंग है लॉन्ग टर्म बाइंग के लिए। और बाकी आप प्रीवियस एनालिसिस देख लेना, सेम चीज वही दोहराना नहीं चाहेंगे। अभी मार्केट की अपडेट्स की बात कर लेते हैं कि कौन-कौन सी मार्केट की अपडेट्स आई है। देखो पहली अपडेट सभी को पता है अभी G20 सम्मेलन की कितनी चर्चा है मार्केट में हो रही है, हर न्यूज चैनल कहीं ना कहीं G20 समिट को कवर कर रहा है। हुआ क्या कि कल के दिन मुंबई में ग्लोबल फिनटेक फेस्ट चल रहा था और उस ग्लोबल फिनटेक फेस्ट के अंदर जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर है निर्मला सीतारमन जी, उनको भी इनवाइट किया गया था, जो कि आप पिक्चर पे देख पा रहे होंगे। अब इस फेस्ट के अंदर कुछ उन्होंने cryptocurrency के बारे में स्टेटमेंट दिए, वो इन शॉर्ट आपको बता देता हूं कि उन्होंने एग्जैक्टली क्या कहा। देखो फाइनेंस मिनिस्टर ने यह कहा कि जो अभी cryptocurrency है, ड्रग माफिया है, जो साइबर थ्रेट अभी मिलते हैं, वो पूरे ग्लोबल फाइनेंशियल इकोसिस्टम के लिए थोड़ा सा खतरा है और इससे बचने के लिए सभी बड़े जो, अ, ग्लोबल लीडर्स है या फिर जो बड़े-बड़े देश है उनको एक साथ आके काम करना चाहिए। ये स्टेटमेंट इन्होंने अब तक 10 बार कह दिया अलग-अलग सम्मेलनों के अंदर कि भैया देखो ग्लोबल फ्रेमवर्क, सबको साथ मिलकर काम करना चाहिए वगैरह वगैरह। इन्होंने इस सम्मेलन के अंदर या फिर इस फेस्ट के अंदर इन्होंने ये भी कहा कि देखो cryptocurrency कोई बुरी चीज नहीं है, इसके अगर थ्रेट है तो इसकी कुछ अपॉर्चुनिटियां भी है, इसमें कुछ कमियां है तो कुछ फायदे भी है। और ये इन्होंने कंफर्म कर दिया इस फेस्ट के अंदर कि देखो G20 जो मेंबर्स है ना वो अभी सच में एक साथ मिलकर काम कर रहे हैं, जो ग्लोबल crypto framework है उसको एस्टेब्लिश करने के लिए, उसको जल्द से जल्द लाने के लिए। तो कुल मिला के मतलब की बात यह है कि कल के सम्मेलन में, कल के फेस्ट में उन्होंने ये कहा कि G20 मेंबर्स जो है अभी काम कर रहे हैं, ये कंफर्मेशन इनकी तरफ से दी गई। तो पहली अपडेट तो हमारे इंडिया से ये निकल के आ रही है, जो कि बहुत लंबे समय से लोग सोच रहे थे कि G20 के अंदर क्या होगा, क्या crypto के ऊपर कुछ बातें होगी, तो यहां पर ये कंफर्मेशन मिल रही है कि हाँ मेंबर्स जो है, जो G20 के मेंबर्स कंट्रियां हैं जैसे रशिया हो गया, इंडिया हो गया, अमेरिका हो गया, ये भी काम कर रहे हैं। अब कैसा ग्लोबल फ्रेमवर्क आएगा वो तो आगे आने वाला फ्यूचर ही बताएगा, फिलहाल के लिए ये अपडेट थी। अगली अपडेट की तरफ बढ़ते हैं, गाला को लेकर अपडेट है। सभी को पता है कि गाला का भी फंडा क्या चल रहा है, मतलब कि मैंने अपने टेलीग्राम पर, ट्विटर पर सब कुछ आपके साथ शेयर कर दिया था।
अब अपडेट क्या निकल के आई है, गाला के अंदर क्या ट्विस्ट आया है सबको पता है, पिछले वीडियो को जिन्होंने भी देखा होगा कि देखो गाला में हुआ क्या कि जो फाउंडर सीईओ है उनके बीच में लड़ाई हो गई। सीईओ कह रहा है कि भैया फाउंडर जो है वो गलत तरीके से 130 मिलियन डॉलर की वर्थ के गाला टोकन मंगा लिया और उसको बेच रहा है, और जो फाउंडर है वो कह रहा है कि भैया सीईओ गलत तरीके से जो कंपनी का फंड है वो काम में ले रहा है, कंपनी को डुबा रहा है, इन्वेस्टर्स का पैसा डुबा रहा है। तो इस तरीके से इन्होंने एक दूसरे के ऊपर लॉसूट दायर करा। पूरी कम्युनिटी में कहीं ना कहीं हड़बड़ाहट हो गई, crypto कम्युनिटी में कहीं ना कहीं बातें होने लगी कि भैया गाला का भी हाल एफटीएक्स जैसा ना हो जाए, क्योंकि फाउंडर के बीच में इस तरीके से तनातनी देखने को मिल रही है। अब यहाँ पर जो गाला की टीम है या फिर आप कह सकते हो जो जनरल काउंसिल है, उसने एक अपडेट दिए, एक स्टेटमेंट आया है उनकी तरफ से और कम्युनिटी के नाम पर एक लेटर आया है कि देखो अभी जो भी पंगा चल रहा है, जो भी केस वेस चल रहा है, उसके ऊपर हमें पब्लिकली कुछ भी स्टेटमेंट देने से लीगली मना किया गया है, पहली बात। दूसरी चीज उन्होंने ये कही, यहां पर मैंने हाईलाइट भी कर दिया है, we want to emphasize that this legal process is primarily a dispute between the founders and does not involve the company in any substantive way. यानी कि उन्होंने ये कहा कि ये जो मामला है, ये जो पूरा मसला आया है ना, ये सिर्फ फाउंडर्स के बीच में है, कंपनी का इससे कोई इतना रोल नहीं है, ना ही कंपनी को उससे कोई डरने की बात है। तो कुल मिला के इन्होंने ये कहा कि जो गाला कम्युनिटी है वो अभी भी कॉन्फिडेंट रहनी चाहिए गाला के ऊपर, गाला के पूरे इकोसिस्टम के अंदर, और गाला में पोटेंशियल है कि वो आगे आने वाले समय में किस तरीके से अपनी ग्रोथ को और बूस्ट करेगा। तो कुल मिला के समझ में ये आया है कि भैया जो टीम है, जो गाला कंपनी है, वो ये कह रही है कि फाउंडर्स का झगड़ा आप एक तरफ रख लो, आप सिर्फ कंपनी को देखो, ठीक है। कहीं ना कहीं डिसेंट्रलाइजेशन की तरफ बोल रहे हैं कि लड़ाई तो ये फाउंडर्स के बीच में, तो कंपनी का इससे ज़्यादा कोई लेना देना नहीं है। लेकिन कंपनी के जो मेन लीडर्स है, जो मेन चलाने वाले हैं, वही आपस में इस तरीके से भिड़ रहे हैं, तो भैया कंपनी के ऊपर तो नेगेटिव असर पड़ेगा ही ना। ये चीज़ भी हमें ध्यान रखना चाहिए। इसलिए मैंने पिछले वीडियो में भी आपको ये कहा कि कोई न्यू investment करने से थोड़ा सा बचना चाहिए, लेकिन जो एग्जिस्टिंग investors है, ऐसा नहीं है बिल्कुल पैनिक में आके तुरंत ही सेल कर दे, वो तो कहीं ना कहीं लॉस वाली बात हो जाएगी, क्योंकि लॉस में हम सेल कर रहे हैं। अगर आप टेक्निकली भी बात करोगे ना, देखो ये जो जोन है, पिछली बार हमने बात करी थी कि यहाँ पर अच्छा खासा सपोर्ट बन रहा है, जो लोकल इसका जो सबसे बॉटम बना था वो ये वाला लेवल था, यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना चाहिए, या फिर अगर आप ट्रेडर के हिसाब से देख रहे हो तो एक छोटी मोटी पोजीशन आप यहाँ पर बिल्ड कर सकते हो स्टॉप लॉस के साथ में, क्योंकि यहाँ पर गाला को लेकर क्या अपडेट आएगी उसका थोड़ा इस पर फर्क पड़ेगा। लेकिन हाल फिलहाल मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर थोड़ा सा एक बाउंस बैक इसको मिलना चाहिए टेम्परेरी तौर पर, ठीक है। तो ये बात हो गई गाला के बारे में, और इस तरीके से एक फॉलिंग वेज का इस तरीके से मोमेंटम देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये अपने स्ट्रॉन्ग जोन के अंदर है। तो ये हो गई गाला को लेकर बात। अगली अपडेट की बात करें जनाब, देखो मैंने काफी या फिर कह सकते हैं कि चार साल हो गए, चार सालों में मैंने ट्विटर हैंडल नहीं बनाया था। अब जाकर काफी लोग कह रहे थे कि भैया स्कैम वगैरह हो जाते हैं आपके नाम से, तो ट्विटर अकाउंट भी बनाना चाहिए। तो मैंने अपना ट्विटर अकाउंट बना लिया है। आपने अभी तक इसको ज्वाइन नहीं करा है, फॉलो नहीं करा है मुझे, तो भैया एक्स पर अपना अकाउंट बना हुआ है, तो यहाँ पर भी मुझे फॉलो कर लेना। लिंक आपको वैसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो ट्विटर पर जरूर से मुझे फॉलो कर लेना। आज के दिन मैंने एक अपडेट आपको ट्विटर पर शेयर करी।
Grayscale ask SEC to quickly approval its spot bitcoin ETF. मतलब क्या है? मतलब एक लाइन में समझ में आ गया है कि ग्रे स्केल ने आग्रह किया है एसएससी से, देखो हमने कोर्ट में पहले भी आपसे जीत हासिल करी थी, तो अब क्यों आप इतना बहाना बना रहे हो, क्यों हमें लटका रहे हो, क्यों हमारी ईटीएफ को डिले कर रहे हो। सीधी सी तौर पर आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है कि हमारी जो ईटीएफ है उसको अप्रूव कर दो। अब ऐसा है नहीं कि ये इस तरीके से अर्ज करेंगे और तुरंत ही एसएससी कार्रवाई करके अप्रूवल दे देगा, ऐसा नहीं होता। मुझे ऐसा लगता है कि एसएससी फिर से कुछ ना कुछ चाल चल सकता है या फिर कुछ ना कुछ बहाना लेकर इसको या तो डिले करेगा या फिर इसको रिजेक्ट करने की पूरी कोई ना कोई प्लानिंग चल रही होगी। अगर ये अप्रूवल होता है तो आप ये मान के चलना कहीं ना कहीं crypto के लिए ये एक पॉजिटिव बात होगी, ठीक है। और बुल रन का जो संबंध इससे जोड़ा जा रहा है, हाँ ठीक है एक तरीके के लिए, लेकिन हाँ पूरी तरीके से स्पॉट बीटीएफ अप्रूवल के बाद में बुल रन आ जाएगा ये सत्य बात नहीं है, क्लियर कर दो पहले, ठीक है। तो एक ये अपडेट है। अगली अपडेट बाइनेंस यूजर्स के लिए जनाब, देखो बीयूएसडी का लफड़ा मैंने आपको पहले ही बताया था, जो पैक्सो से जो मिंट करती थी उन्होंने पहले ही क्लियर कर दिया है कि देखो 2024 से हम इसको बंद कर रहे हैं मिंट विंट करना। तो अगर, और हाँ जो बाइनेंस है उसने खुद ने भी पॉपअप डालना शुरू कर दिया है, नोटिफिकेशंस आपको आ रही होगी कि जनाब देखो अगर आपने बीयूएसडी के अंदर स्टेबल कॉइन के अंदर पैसा डाला हुआ है बीयूएसडी के अंदर, तो आप उसको कन्वर्ट करके किसी दूसरे दूसरे स्टेबल कॉइन में रख लो, यूएसडीटी हो गया, यूएसडीसी हो गया, या फिर जिसको भी आप पसंद करते हो, जिस पर भी बिलीव करते हो उसके अंदर रख लो, लेकिन बीयूएसडी जो है वो स्टॉप हो जाएगा 2024 से। तो अब क्या कर रहा है बाइनेंस, धीरे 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 एक के बाद एक, एक के बाद एक अनाउंसमेंट कर रहा है कि भैया हम इस ट्रेड, इस कॉइन के अंदर जो बीयूएसडी का पेयर वो हटा रहे हैं। और आज के दिन आप देख सकते हो कितने सारे जो कॉइन्स है उसकी जो बीयूएसडी पेयर है वो हटाई जा रही है। तो कुल मिला के मतलब की बात यह है कि बाइनेंस जो है वो धीरे धीरे बीयूएसडी से किनारा अपना करता जा रहा है। तो यहां पर ये एक अपडेट है। दूसरी अपडेट क्या है कि ये एफडीयूएसडी, ये भी एक स्टेबल कॉइन है, इसके अंदर काफी कॉइन्स को ऐड करता जा रहा है, यानी कि जैसे डोज एफडीयूएसडी इस पेयर के अंदर आप Trading कर सकते हो, सोल की भी इस पेयर के अंदर, टोमो की, इस तरीके से दूसरे जो स्टेबल कॉइन्स है उनको यहां पर जो है वो थोड़ा सा बढ़ावा दिया जा रहा है। तो ये एक अपडेट है। अगली अपडेट की बात करते हैं, ये आई है मेटामास्क यूजर्स के लिए। मेटामास्क यूजर्स के लिए ये एक पॉजिटिव खबर है। खबर क्या है कि अब जो मेटामास्क का पोर्टफोलियो होगा, अगर आपने कोई कॉइन रख रखा है तो आप क्या कर सकते हो, अब नया फीचर आया जो कि ये अलाउ कर रहा है कि आप crypto टू फिएट के अंदर एक क्लिक के अंदर कन्वर्ट कर सकते हो, यानी कि कैश में कन्वर्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर cash out your crypto to fiat नाम से एक ऑप्शन या फिर एक फीचर्स मेटामास्क ने लॉन्च करा है। तो यहाँ पर ये एक अपडेट हो गई। तो बस आज की इतनी अपडेट थी, बाकी कोई काम की अपडेट मिली नहीं। I hope आप टेलीग्राम पर मुझे ज्वाइन करके रखे होंगे, नहीं कराए तो भाई साहब यहाँ पर भी ज्वाइन कर लो। मार्केट की जो भी सडन अपडेट्स होती है, इमरजेंसी अपडेट होती है, ट्विटर से भी पहले मैं यहाँ पर शेयर कर दूंगा, तो इसको तो जरूर से ज्वाइन कर लेना। इसका भी लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो जनाब फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। I hope आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना है, चैनल आप ही के काम का तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके कर लेना है। मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।